Hello students, welcome to my YouTube channel. तो पिछले वीडियोस में मैंने आपके पास पहले दो चैप्टर कवर किए आपके पास, जो relation and function NCERT book के जो ट्वेल्थ क्लास में जो पहला चैप्टर है वो है रिलेशन फंक्शन और दूसरा चैप्टर था इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन। ठीक, तो आपके पास अब मैं आपके पास आज से कंटिन्यू करूँगा आपके पास जो NCERT book का जो ट्वेल्थ क्लास का जो तीसरा चैप्टर है मैट्रिक्स या Matrices, तो हिंदी में कहते हैं आव्यूह। इसको हम आपको आगे कंटिन्यू कर, आगे के जो वीडियोज़ होंगे वो इसी पर आधारित होने वाले हैं आपके पास। तो जो चैप्टर है उसका नाम है मैट्रिक्स या Matrices. मैट्रिक्स मतलब जो अगर सिंगुलर है, मतलब केवल एक वचन है तो उस टाइम पर उसको कहते हैं मैट्रिक्स आव्यूह, और अगर वो बहुवचन मतलब कई सारे आपके पास मैट्रिक्स हैं तो उसको हम कहते हैं Matrices कहा जाता है। ठीक है, तो एक ही प्रकार का आपके पास। ठीक है, तो इसका इंट्रोडक्शन देने से पहले मैं बताऊंगा आपके पास थोड़ा सा आपके पास कि इसका यूज़ हम करते हैं तो इसका फ़ायदा क्या आपके पास। देखिए आगे अभी तो फ़िलहाल तो आपके पास है, क्योंकि हम इंट्रोडक्शन है आपके पास इस चैप्टर का, तो ज़्यादा कुछ नहीं आपके पास हमारे पास, क्योंकि एक बिल्कुल नया टॉपिक है तो हम इसको अभी शुरुआत जब कर रहे हैं तो आपके पास मैं थोड़ा सा जो हमने पीछे पढ़ा है उससे संबंधित कराऊंगा, और आगे जाके ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाएगा आपके पास, आगे इंजीनियरिंग के उसमें करो चाहे आपके पास किसी भी उसमें आपके पास, तो आगे फिजिक्स में भी मैथ्स में भी आपके पास इसका बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाला आपके पास है। तो यहाँ से आपके पास इंट्रोडक्शन आ रहा है मैट्रिक्स का या Matrices का। ठीक, तो देखिए आपके पास मैथमेटिक्स में रिप्रेजेंटेशन, मैथमेटिक्स में क्या आपके पास फिजिक्स में भी रिप्रेजेंटेशन का बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके पास कॉन्सेप्ट हम यूज़ करते हैं। तो रिप्रेजेंटेशन किसी भी आपके पास कोई भी आपके पास घटना हो रही है या कोई भी इवेंट आपके पास अगर हो रहा है तो हम उसको एक्सपेरिमेंटली जो परफॉर्म किया जा रहा है उसको हम एक रिजल्ट लिखने से पहले हम उसका ऑब्जर्वेशन करते हैं, तब जाके हम क्या करते हैं उस पर जो ऑब्जर्वेशन हो रहा है उसके आधार पर कोई परिणाम लिखते हैं। तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ऑब्जर्वेशन। अब ऑब्जर्वेशन क्या ऐसा होता है देखिए आपके पास, अब हमारे पास कंडीशन दिए हैं तो हम ऑब्जर्वेशन, ऑब्जर्वेशन करते हैं। जैसे आपको मालूम है सांख्यिकी में तो हमारे पास सबसे पहले हम कोई ऑब्जर्वेशन लेते हैं तो ऑब्जर्वेशन हमारे पास रॉ टाइप, रॉ डाटा देता है पहले आपके पास, फिर हम उस रॉ डाटा को हम ग्रुप डाटा में चेंज करते हैं। अब ग्रुप डाटा भी दो प्रकार का आपके पास पड़ा कि ग्रुप डाटा में आपके पास एक तो आपके पास होता है ग्रुप और एक होता है अनग्रुप डाटा आपके पास, तो वो भी आपके पास अलग अलग प्रकार से आपके पास होता है। तो जो डाटाज होते हैं आपके पास वो आपके पास जब हम कोई ऑब्जर्वेशन ले रहे हैं तो हम जब कंटेन करते हैं आपके पास तो वो सिंपली रॉ टाइप में होते हैं। जैसे मैंने कहा आपके पास किसी क्लास में मैंने कहा किसी बच्चों के ना मैथ्स में नंबर, तो मैंने कह दिया आपके पास भाई मैथ्स में नंबर मैंने लिख दिया पहले बच्चे के बारह, पंद्रह, सत्रह, उन्नीस, बीस, बारह, ये बीस में से इस प्रकार से कंटिन्यू किया मैंने आपके पास। तो मैंने रोल नंबर के हिसाब से मान लो उस क्लास के रोल नंबर के हिसाब से उन बच्चों के नंबर नोट कर दिए। तो ये जो ऑब्जर्वेशन है ये रॉ डाटा है, ये जैसे मैंने ऑब्जर्वेशन लिया था उस हिसाब से लिख दिया। फिर मैंने मैं क्या कर सकता हूँ इसको ग्रुप में बना सकता हूँ। अब ग्रुप भी अलग अलग प्रकार के कि भाई आपके पास मैंने कह दिया ग्रुप, ये तो ये रॉ डाटा है आपके पास, जैसे जैसे ऑब्जर्वेशन लिया वैसे आपके पास, ठीक है। फिर हम उसको ग्रुप कर देते हैं आपके पास। अब ग्रुप डाटा जो है वो भी दो प्रकार से आपके पास, एक आपके पास डिस्क्रीट एक, एक अनडिस्क्रीट आपके पास। देखो बस मैंने कहा भाई बारह नंबर वाले कितने हैं, मैंने कहा बारह नंबर वाले भाई दो हैं। फिर मैंने कहा तेरह नंबर वाले कितने हैं, मैंने कहा दस हैं। इसी प्रकार से मैंने कहा इस प्रकार से आप चाहे तो आपके पास इस प्रकार मैंने कहा चौदह नंबर वाले कितने हैं जी एक है आपके पास, पंद्रह नंबर वाले कितना है तीन आपके पास। इस प्रकार से मैंने कहा आपके पास कि ये आपके पास ये भी एक ग्रुप बना दिया मैंने आपके पास। अब मैंने ऐसा ग्रुप डाटा का एक तरीका ये है, दूसरा तरीका आपके पास मालूम था कि हम क्लास इंटरवल का यूज़ करते हैं। मैंने कहा दस से लेके पंद्रह तक वाले कितने हैं, तो मैंने कह दिया अभी सत्ताईस हैं। जो भी आपके पास देखो कितना हो रहा है, देखिए काउंट भी कर सकते हो आपके पास। तो दस, अभी दस से मैंने यहाँ दस तो लिखा नहीं, मैंने कहा फिर सत्ताईस हैं। फिर मैंने कहा पंद्रह से बीस वाले कितने हैं, मैंने कहा भाई सात हैं। तो इस प्रकार से आपके पास मैंने क्या कर सकता उस ग्रुप में चेंज कर दिया। तो हमने रिप्रेजेंट किया, जो हमने ऑब्जर्वेशन लिया उसको इस प्रकार से दो ग्रुप में रिप्रेजेंटेशन कर सकते हैं। तो मैथमेटिक्स में रिप्रेजेंटेशन का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। तो अब इस रिप्रेजेंटेशन को मैं क्यों कह रहा हूँ आपके पास, क्योंकि आपके पास जो मैट्रिक्स है वो भी कुछ हमको इन्फॉर्मेशन को रिप्रेजेंट करने में मदद करेगा। जैसे देखो मान लो किस प्रकार से रिप्रेजेंटेशन में मदद करेगा आपके पास, वो मैं आपको बताता हूँ। देखो इस एग्जांपल के थ्रू देखो आपके पास तो डेफिनेशन जो मैट्रिक्स की वो मैं आपको अलग से बताऊंगा आपके पास। अभी मैं आपके पास केवल एज ए एग्जांपल के थ्रू बता रहा हूँ कि मैट्रिक्स का यूज़ कहाँ पर होने वाला है, किस प्रकार से हम उसकी डेफिनेशन लिखने वाले हैं, ठीक है। तो देखिए मान लो कि किसी क्लास में आपके पास आ, कुछ स्टूडेंट्स के आपके पास है ना मेन जो तीन सब्जेक्ट हैं उनके नंबर बता दिए। मैंने कहा आपके पास राहुल, फर्स्ट आपके पास जो स्टूडेंट है वो क्या है, राहुल। उसके कहा आपके पास मैथ्स में, साइंस में और इंग्लिश में, तीन सब्जेक्ट में नंबर बता दिया आपके पास। तो मैंने कहा आपके पास मैथ्स में उसके सेवेंटी सिक्स नंबर हैं, फिर इंग्लिश में और साइंस में उसके पास एटी फाइव और इंग्लिश में उसके पास मान लो नाइन्टी नंबर है। ये पहले आपके पास ये एक इन्फॉर्मेशन दी है आपके पास कि राहुल ने कितने नंबर प्राप्त किए हैं इन तीन सब्जेक्ट्स में। ये आपके पास क्या है, सब्जेक्ट्स। तो ये इस प्रकार से एक इन्फॉर्मेशन दी है। ये क्या दी है, एक इन्फॉर्मेशन। अब इस इन्फॉर्मेशन को आप एक नोटेशन देना चाहो तो आप दे सकते हो आपके पास, ठीक। तो इस प्रकार से मैंने आपके पास कहा, इसी प्रकार से एक सेकंड स्टूडेंट आपके पास मैंने कहा राजू, इसके मैथ्स में मैंने कहा आपके पास सेवेंटी फोर, साइंस में कहा आपके पास सेवेंटी फाइव और इंग्लिश में कहा मैंने एटी। ये नंबर इस प्रकार से। तो ये आपके पास दो स्टूडेंट से संबंधित इंफॉर्मेशन दी हुई है, ठीक है। तो अब अगर आपके पास कहा जाए कि भाई ये तो मैंने इन्फॉर्मेशन दी Rahul got seventy six, eighty five and ninety in mathematics, science and English respectively, ये आपके पास एक इन्फॉर्मेशन दी हुई थी, उसको मैंने इसको टेबुलर फॉर्म में लिख दिया। टेबुलर मतलब एक टेबल टाइप की बना दी। मैंने कह दिया भाई यहाँ पर तो हो गया स्टूडेंट, यहाँ उनके मैथ, साइंस और इंग्लिश के नंबर मैंने लिख दिए आपके दो स्टूडेंट के, ये इस प्रकार से, ठीक। तो ये, ये जो इन्फॉर्मेशन दी हुई थी अभी तक मैंने उसको क्या कहा, मैंने कहा भाई राहुल के भाई इन्फॉर्मेशन ऐसी दी हुई थी, राहुल के मैथ्स में सेवेंटी सिक्स नंबर हैं, साइंस में एटी फाइव नंबर है और इंग्लिश में नाइन्टी नंबर है। तो मैंने इसको एक टेबुलर फॉर्म लिखा, यानी टेबल सारणी बनाते हैं ना बस, उस रूप में लिख दिया आपके पास। ये टेबुलर फॉर्म है, मैंने जो इन्फॉर्मेशन दी हुई थी उस इन्फॉर्मेशन को इस टेबल के रूप में लिख दिया है। <clears throat> तो इसमें देखें जो नंबर वो तो आ रहे हैं, साथ में स्टूडेंट का नाम भी आ रहा है, ठीक। तो ये टेबुलर फॉर्म, ये उस, उस इंफॉर्मेशन का रिप्रेजेंटेशन किस रूप में, सारणी रूप में है। सारणिक रूप में मतलब एक, ये भी कह सकते हैं कि एक टेबल बना दी गई है आपके पास, ठीक है। मैंने सारणीबद्ध कर दिया इसको आपके पास, एक टेबल टाइप में बना दिया आपके पास, ठीक है। एक तो ये तो आपको रिप्रेजेंटेशन है। अब जो मैट्रिक्स हम पढ़ते हैं वो भी एक प्रकार का क्या है, रिप्रेजेंटेशन ही है। वो क्या है, एक प्रकार का रिप्रेजेंट। अब मैंने जो इन्फॉर्मेशन थी, ये पहले मैंने उसको जो इन्फॉर्मेशन उसको टेबल बना के रूप में लिख दिया, ये टेबल के रूप में लिख दिया। अब मैं इस इन्फॉर्मेशन को क्या करता हूँ कि एक और निरूपण देता हूँ, एक और नोटेशन देता हूँ आपके पास। मैंने एक अरेंजमेंट बनाया, मैंने अरेंजमेंट बनाया केवल नंबर का। किसका बनाया, केवल नंबर का। अब नंबर का किस प्रकार से, ये जो नंबर थे ना इसी प्रकार से मैंने कहा आपके पास, मैंने लिख दिया seventy six, eighty five, ninety, seventy four, seventy five और एटी। ये जो नंबर थे उसका रिप्रेजेंटेशन दिया मैंने इस प्रकार से, एक मैं एक इस प्रकार का नोटेशन दे दिया, ये इस प्रकार से, ये क्लोज्ड ब्रैकेट बनाया आपके पास, ये इस प्रकार से, ठीक। कहीं कहीं पे क्लोज होगा, कहीं पर ओपन भी बनाता हूँ, आपको उसी ध्यान देना। बस क्या है, ब्रैकेट के अंदर मैंने जो ये नंबर की इन्फॉर्मेशन है उसको लिख दिया है, ठीक। तो मैंने जो नंबर थे वो मैंने को इस प्रकार से लिख दिया। अगर मैं देखूँ आपके पास तो इसमें कुल मिला के जो आपके पास है, जो इनके राहुल और राजू के जो नंबर थे ना अलग अलग सब्जेक्ट में, वो मैंने रिप्रेजेंट किए हैं। तो मैंने देखो नाम, इस जब मैं टेबल बना रहा था उसमें नाम भी आ रहे थे, पर अब मैं नाम के स्थान पर कि नाम का यूज़ ना करते हुए क्या कर रहा हूँ, सीधे सीधे आपके पास जो उनके नंबर प्राप्त है ना उनको मैंने डायरेक्ट लिख दिया है। पहले जो ये इस तरह बन रहा है, ये, ये, ये जो बना आपके पास, ये पहली रो कहलाती है। ये आपके पास क्या है, आर वन, और ये कुछ और नहीं, ये राहुल के नंबर है। ये क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं, राहुल के नंबर। जो पहली रो बनी है क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, राहुल के नंबर। और दूसरी जो रो बनी है वो बन बता रहा है राजू के नंबर। ये इस प्रकार से ये, ये are to, इसे कहते हैं रो। आर वन जो हॉरिजॉन्टली आपके पास है, ये जो आपके पास है ना, ये हॉरिजॉन्टली आपके पास, ये क्या कहलाती है, रो। तो मैंने क्या किया, ये जो नंबर थे जिस प्रकार से मैंने टेबल बनाई थी उसी प्रकार से मैंने नंबर को लिख दिया इस प्रकार से, ठीक। तो ये इस प्रकार से जो रिप्रेजेंटेशन होगा, जिसमें मैंने क्या किया, जो पहली रो है वो राहुल के नंबर और दूसरी रो जो है वो क्या है, राजू के नंबर, ये इस प्रकार से टेबल बनाया था, ठीक है। और ऐसे ही ये जो पहला कॉलम है ये आपके पास सी वन, और जो ये आपके पास ये सी वन, ये रिप्रेजेंट कर रहा है दोनों के, राहुल और राजू दोनों के मैथ्स में नंबर, यानी मैथमेटिक्स में नंबर। और जो ये दूसरा कॉलम बना है सी टू, जो वर्टिकली लाइन बन रही है इस प्रकार से, इस प्रकार जब मैं चाहता हूँ इसको आप दर्शाने के लिए आपके पास आ, उसको अलग से रिप्रेजेंट करने के लिए मैंने कहा ये जो बनाइए, ये जो मैथ्स के नंबर है दोनों के, ये वर्टिकली आ रहे हैं, दोनों के साइंस के जो नंबर हैं जो वो वर्टिकली आ रहे हैं, ये साइंस के। और ये जो तीसरा जो आपके पास इंग्लिश के जो नंबर हैं जो ये वर्टिकली आ रहे हैं, ये कहलाते हैं आपके पास क्या, कॉलम, यानी रो एंड कॉलम, यानी इसे हिंदी में कहते हैं रो तो हो गए पंक्ति, और ये नहीं कहते हैं आपके पास कॉलम्स, या आप हिंदी में लिखते हो स्तंभ। तो ये इस प्रकार से स्तंभ आपके पास, जिसे हम कॉलम करें। तो इस प्रकार का रिप्रेजेंटेशन जिसमें हम क्या करते हैं, नंबर्स को यूज़ कर, नंबर को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, या आप कह सकते हो कि नंबर जो है उनको हम क्या कर रहे हैं, अरेंज कर रहे हैं। किस प्रकार का अरेंजमेंट है, अगर गौर से देखेंगे तो रिक्टेंगुलर टाइप का बन रहा है। तो एक रिक्टेंगुलर अरेंजमेंट जिसमें हम क्या कर रहे हैं, नंबर्स। अब यहाँ पर नंबर्स हैं तो फंक्शन भी हो सकते हैं ऐसे तो, यानी आपको हम अगर डेफिनेशन की बात करें कि आपके पास कि इसकी ये एक प्रकार का रिप्रेजेंटेशन होता है, जो मैट्रिक्स होता है वो क्या होता है, एक प्रकार का रिप्रेजेंटेशन होता है जिसके अंतर्गत हम क्या करते हैं, नंबरों को रोज एंड कॉलम्स में अरेंज करते हैं। तो भाई देखो, आपने अभी तक इंफॉर्मेशन जितनी भी आपके पास दी थी, हम उसको ना अलग प्रकार से हम अपने हिसाब से या आपके पास टॉपिक वाइज हम क्या करते हैं उनका अलग अलग रिप्रेजेंटेशन करते हैं। जैसे मैंने सांख्यिकी का उदाहरण दिया, तो सांख्यिकी में आपको जो आपके पास ऑब्जर्वेशन लेते हैं वो पहले मिलता हमके पास रॉ डाटा टाइप का, किस टाइप का, रॉ डाटा, मतलब जिस प्रकार से हमने ऑब्जर्वेशन लिया है। फिर हम क्या करते हैं उसको ग्रुप्ड में चेंज करते हैं। अब ग्रुप भी दो प्रकार के इस प्रकार से हो गया, इस पर तो हमने डायरेक्ट नंबर वाला ले लिया और उसके बाद ये या फिर क्लास इंटरवल के हिसाब से भी कर सकते हैं आपके पास, ठीक है। तो ये इस प्रकार से हम क्या करते हैं, जो रिप्रेजेंटेशन हमने हमारे पास जो आपके पास इन्फॉर्मेशन दी हुई थी, ये एक प्रकार से रॉ इन्फॉर्मेशन दी हुई है और उसके बाद मैंने क्या कर दिया, उसको अलग सा रिप्रेजेंटेशन दर्शा दिया इस प्रकार से, ठीक है, एक ग्रुप बना के आपके पास, ठीक। ऐसे ही आपके पास इन्फॉर्मेशन दी है तो हम क्या कर सकते हैं, उसको टेबल के फॉर्म में इस प्रकार से लिख रहे हैं। अब इस टेबुलर फॉर्म से मैं क्या कर रहा हूँ, उसको मैट्रिक्स का यूज़ कर रहा हूँ। अब ऐसा जरूरी नहीं कि इसी प्रकार से यूज़ किया जाए, आप इसको चाहे तो इस प्रकार से, जैसे ये दो पंक्तियों और तीन कॉलम में है ना, आप चाहे तो दो कॉलम और तीन पंक्तियों में भी लिख सकते हैं, पर वो किस प्रकार से होगा वो मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू आगे भी बताते रहूँगा। पर ध्यान देना वाली बात क्या है कि अगर मैं कहूँ कि आपके पास मैट्रिक्स है क्या, तो मैट्रिक्स होता क्या है, एक आपके पास अरेंजमेंट होता है। होता क्या है, अरेंजमेंट। ये अरेंजमेंट है देखिए, जिसमें हम क्या कर रहे हैं, एलिमेंट्स को या नंबर को, आपके पास नंबर्स को क्या करते हैं हम, आ, आपके पास रोज और कॉलम्स में अरेंज करते हैं। किसमें अरेंज करते हैं, रो और कॉलम में अरेंज करते हैं। और ये किस प्रकार से इसकी विशिष्ट जो परिभाषा है वो हम बताएंगे बस मैं बस। तो ये आपके पास अगर मैं कहूँ कि आव्यूह क्या है, तो सबसे पहले तो क्या है, केवल क्या है, अरेंजमेंट है, जो दी हुई इन्फॉर्मेशन है उसको अरेंज कर किया जाता है। किसमें, नंबर्स के रूप में, नंबर्स के रूप में रो और कॉलम में अरेंज कर दिया जाता है। यानी एक रिक्टेंगुलर अरेंजमेंट होता है मैट्रिक्स, जिसमें हम क्या करते हैं, नंबर्स या फंक्शन को रोज और कॉलम के एलिमेंट्स के रूप में आपके पास डिनोट करते हैं आपके पास, ठीक। तो इसका मैं पर्टिकुलर डेफिनेशन आपको बता दूं, देखिए अब अगर डेफिनेशन की बात करें तो देखो क्या है, मैट्रिक्स या Matrices. मैट्रिक्स मैंने कहा आपके पास एक वचन के लिए हम क्या कहते हैं, यानी सिंगुलर के लिए कहते हैं आपके पास मैट्रिक्स, एक के लिए, और एक से अधिक हैं तो क्या कहते हैं उसको Matrices कहते हैं, ठीक है। तो matrix is a rectangular arrangement of elements. क्या होता है ये आपके पास क्या है, रिक्टेंगुलर, रिक्टेंगुलर मतलब जिसे हिंदी में कहते हैं आयताकार, क्या कहते हैं, आयताकार, आयताकार अरेंजमेंट आपके पास। अब अरेंजमेंट जब जुड़ जाता है, अरेंज का मतलब होता है उसमें मतलब खास ऑर्डर होने वाला है, मतलब किसी खास तरीके से ही और क्या, ऐसे नहीं कहीं भी उठा के कहीं पे रख दो, नहीं। आपके पास एलिमेंट्स को, एलिमेंट्स क्या होंगे, नंबर या फंक्शन हो सकते हैं, संख्या भी हो सकती है या कोई फलन भी हो सकता है, ठीक है। अब संख्या में आपके पास सभी आएंगे, रियल नंबर हो चाहे कॉम्प्लेक्स नंबर, सब आएंगे आपके पास, ठीक है। तो ये आपके पास, आपके पास मैट्रिक्स की बात करें तो मैट्रिक्स का तो एक रेक्टेंगुलर अरेंजमेंट होता है। और जब हम अरेंजमेंट की बात करते हैं तो हर कुछ अरेंज करना हो तो किसी न किसी खास ऑर्डर में किया जाएगा। मैं आपको बताऊं किस प्रकार से, इन रोज एंड कॉलम, कि जिसमें क्या होने चाहिए, पंक्तियां और स्तंभ होने चाहिए। अब पंक्तियां क्या होंगी, जो हॉरिजॉन्टल बनेंगे आपके पास क्या कहलाएगा, पंक्ति बनेंगे आपके पास, ठीक है। अब इसके लिए देखो आपके पास, मान लो, अब इस डेफिनेशन को थोड़ा सा और सरल कर रहा हूं, मैंने कहा मैट्रिक्स is arrangement of, अब मैंने एक चीज़ फिक्स कर दी, मैंने कहा arrangement of M N elements. अब ध्यान देना, ये है M N elements, M into N संख्या है, दो संख्या के पास, ठीक है। M N elements arranged in, arranged in M rows, M पंक्तियों में और एन कॉलम्स में अरेंज किया जाता है। यानी आपके पास मैट्रिक्स क्या है, एक अरेंजमेंट है, वो भी कैसा, रेक्टेंगुलर, रेक्टेंगुलर अरेंजमेंट है एम एन एलिमेंट्स का। अब एलिमेंट्स नंबर भी हो सकते हैं और फंक्शन भी हो सकते हैं। एम एन एलिमेंट्स का अरेंजमेंट है इन, जिसमें हम उन एम एन एलिमेंट को किसमें अरेंज कर रहे हैं, एम तो रो होनी चाहिए और एन क्या होनी चाहिए, column, where M N belongs to capital N. अब ध्यान देना है, एम और एन दोनों जो रो और कॉलम की जो संख्या ना, वो क्या होनी चाहिए, प्राकृत संख्या होनी चाहिए आपके पास, ठीक है। जीरो पॉसिबल नहीं होगा, ठीक है। तो इस प्रकार से है, जैसे मैंने कहा आपके पास आ, ये इस प्रकार से रिप्रेजेंट किया जा सकता है। देखो तो इसमें एम कॉलम और एन आपके पास, ठीक है। अब ये इस प्रकार से तो सिर्फ डेफिनेशन हो गई। अब डेफिनेशन तो ठीक है, पर इसका एक अरेंजमेंट के लिए मुझे क्या चाहिए होगा, आपके पास एक पर्टिकुलर किसी अगर मैट्रिक्स को डिनोट करना है तो हमेशा किसका यूज़ करते हैं, कैपिटल लेटर का यूज़ करते हैं। क्या यूज़ करते हैं, कैपिटल लेटर। ये इस प्रकार से कैपिटल, जैसे सेट को निरूपित करते हैं ना कैपिटल लेटर से, वैसे यहाँ पर भी ए बी सी, और इसका नोटेशन वैसे होगा इस प्रकार से A I J M cross N. अब मैं जरा इसको बताता भी हूँ क्या होता है। ए आई जे क्या है, ये आपके पास क्या डिनोट कर रहा है, आपके पास ये कहलाता है एलिमेंट, ये होता है एलिमेंट ऑफ आईथ रो। ये जो पहला नंबर आई लिखा जा रहा है वो उसमें नंबर ऑफ रो को बताएगा, और उसी प्रकार से एंड जे जो है वो जेथ कॉलम।
अब थोड़ा ध्यान देना, ए आई जे निरूपित करा ये आईवीं पंक्ति और जेवें कॉलम के स्तंभ को, जेवें कॉलम के अवयव को निरूपित करा है। एलिमेंट इसका ये, जहां वेयर I का जो मान होगा वो एक से लेके एम के बीच का, और जो जे का मान होगा वो एक से लेके एन के बीच का होने वाला। अब ये होगा कैसे वो मैं आपको बताऊँ, देखो सिंपल सा है अरेंजमेंट भाई। एम और एन जो है, एम डिनोट करेगा नंबर ऑफ रोज और एन डिनोट करेगा नंबर ऑफ कॉलम को। तो इसका पहला जो एलिमेंट होगा ए वन वन, ध्यान देना वन वन अगर मैंने लिखा तो ये पहली पंक्ति और पहले कॉलम का है। फिर मैंने लिखा A one two, one two का मतलब पहली पंक्ति तो है पर कॉलम कौन सा है। हमेशा जो पहला अंक है वो निरूपित कर रहा है नंबर ऑफ रो को और दूसरा जो है नंबर ऑफ कॉलम को। इसी प्रकार से ए वन थ्री और ऐसे ही चलते हुए ए वन, और क्योंकि मुझे मालूम है एन कॉलम होने तो एन वन के साथ ये पहली पंक्ति है। देखो इन सब का जो पहला अंक है वो सेम है क्योंकि ये पहली पंक्ति है। अभी पहली पंक्ति आ गई, अब क्या आएगा दूसरी पंक्ति क्या होगा, देखो इस प्रकार से ए टू, अब क्योंकि ये पहले ही कॉलम है तो टू वन, इसी प्रकार से A two two, A three three और ऐसे चलते हुए ए सॉरी ये two three, A two N, एनवा कॉलम होगा, ठीक। इसी प्रकार से ए थ्री वन, तीसरी पंक्ति, देखो पहली पंक्ति ये जो हॉरिजॉन्टली बन रहे हैं ये क्या है पंक्तियाँ, और जो ऐसे बन रही है क्या है कॉलम। तो ये पहली पंक्ति थी तो इसलिए पहला अंक वन आया, ये दूसरी पंक्ति थी इसलिए आपके पास दो टू आया पहला अंक, ये तीसरी पंक्ति तो पहला अंक आएगा तीन, ये हो जाएगा A three two, A three three और ऐसे चलते हुए ए थ्री एन, ये इस प्रकार से, ठीक। और ऐसे ही चलते हुए आपके पास देखो क्योंकि इसमें एम पंक्तियाँ बननी, कितनी बननी है एम पंक्तियाँ बननी है, तो ये हो जाएगा ए एम वन, पहली पंक्ति पहले कॉलम में है पर एम वही पंक्ति है। इसी प्रकार से ए एम टू और ऐसे चलते हुए ए एम थ्री और लास्ट में ए एम एन। तो ये आपके पास जो रिप्रेजेंटेशन होता है एम एन एलिमेंट्स का जो रिप्रेजेंटेशन है, ध्यान देना एम एन एलिमेंट्स क्या है, या तो फंक्शन है या नंबर होंगे, पर इसमें आपके पास कुछ और नहीं है, या तो फलन ही आने वाला है या नंबर ही आने वाला है, ठीक है। तो इस प्रकार का जो अरेंजमेंट होता है वो कहलाता है आपके पास क्या, मैट्रिक्स आपके पास, ठीक है। तो इसमें ये जो हॉरिजॉन्टली बन रहे हैं ये, ये कहलाते हैं आपके पास पंक्तियाँ, और ये जो वर्टिकली बन रही हैं ये क्या कहलाते हैं आपके पास कॉलम्स। यानी ध्यान देना आपके पास इस प्रकार से ये जो इधर की ओर बन रहा है ये, ये वर्टिकल, ये तो हो गए कॉलम। अब सी वन था इसलिए सबका दूसरा नंबर क्या बन रहा है वन, ये सी टू था तो सबका जो सेकंड नंबर मिल रहा है वो क्या है। तो याद रखना आपके पास जब ए आई जे है तो ए आई जे क्या है सबको निरूपित कर रहा है, यहाँ पर आई और जे का मान चेंज होता जा रहा है तो मुझे अलग अलग, जैसे इसको देखो ये है ए वन वन मतलब पहली पंक्ति और पहले कॉलम में, ये वन टू मतलब पहली पंक्ति और दूसरे कॉलम का, ऐसे मैंने कहा ए टू थ्री तो ये दूसरी पंक्ति और तीसरे कॉलम का। ये जो सब स्क्रिप्ट में यहाँ पर मैंने लिख दिया ए आई जे, तो जो आई जे है इसका काम होता है उसकी पोजीशन को बताना, पोजीशन ऑफ एलिमेंट क्या निरूपित करता है कि एलिमेंट की पोजीशन क्या है इन मैट्रिक्स। आई और जे का काम आपके पास है उस एलिमेंट की पोजीशन को बताना है। अब कैसे बताएगा, ये आई तो निरूपित करेगा एम को, यानी नंबर ऑफ रो को, और ये निरूपित करेगा एन को, यानी किस कॉलम में है, किस पंक्ति में है और किस कॉलम में। जैसे मैंने कह दिया ए थ्री टू, इसका अर्थ होगा ये एलिमेंट जो है वो तीसरे पंक्ति में है और दूसरे कॉलम में है। तो इस प्रकार का जो रिप्रेजेंटेशन आपके पास होता है एलिमेंट्स का, वो क्या कहलाता है आपके पास क्या, मैट्रिक्स। वो आपके पास है मैट्रिक्स आपके पास, ठीक है। अब इसके बाद देखिए आपके पास मैं थोड़ा सा इस पर एग्जांपल के थ्रू भी बताता हूँ आपके पास कि किस प्रकार से हम मैट्रिक्स बनाएंगे या आपके पास किस प्रकार से हम मैट्रिक्स का रिप्रेजेंटेशन करने वाले हैं आपके पास, ठीक है। अब देखिए एक एग्जाम्पल के लिए मैंने एक मैट्रिक्स अपनी तरफ से बना लिया है। क्या बना लिया है, मैट्रिक्स। ये है ए मैट्रिक्स जिसमें कुल मिला के एक दो तीन चार पाँच छः एलिमेंट्स आए। कितने एलिमेंट आए हैं, छः एलिमेंट्स हैं। तो टोटल एलिमेंट्स अगर मैं बताऊँ तो टोटल एलिमेंट्स हो गए सिक्स। ये आपके पास सिक्स आ रहे हैं, ठीक है। अगर मैं कहूँ आपके पास कि इसमें पंक्तियाँ कितनी हैं, तो पंक्तियों को देखते हैं इस प्रकार से। ये देखिए इस प्रकार इधर की ओर ये जो वर्ट हॉरिजॉन्टल लाइन बनती है, ये हो गई पहली पंक्ति, और ये जो इधर की तरफ बन रही है क्या कहलाएगा आपका, दूसरी पंक्ति। यानी नंबर ऑफ रोज़ अगर हम बात करें, नंबर ऑफ रोज़ कितने हैं, तो वो आपके पास हो रहे हैं R one and R two, यानी दो रो है। मैं कहेंगे कितने रो हैं, ठीक। इसी प्रकार से अगर कहा जाए नंबर ऑफ कॉलम्स कितने हैं, यानी स्तंभों की संख्या, तो अगर कॉलम की बात करें तो वो होता है वर्टिकल, जैसे ये, ये एक वर्टिकल आपके पास आया, ये दूसरा और ये तीसरा, तो यानी सी वन सी टू और सी थ्री, यानी आपके पास कॉलम आ रहे हैं C one C two and C three. तो कितने हो गए आपके पास कॉलम, तीन कॉलम आपके पास प्राप्त हो रहे हैं। अगर मैं देखूं तो अगर आपके पास देखें तो नंबर ऑफ रो को रिप्रेजेंट करते हैं एम के द्वारा, किसके द्वारा, एम के द्वारा, और नंबर ऑफ कॉलम रिप्रेजेंट करते हैं एन के द्वारा। तो आपके पास यानी सीधे सीधे हो गया नंबर ऑफ रोज, जिसको हम एम से कहते हैं, ये हो गया टू, और नंबर ऑफ कॉलम्स जिसे रिप्रेजेंट किया जाता है एन के द्वारा, ये हो गया थ्री। तो मैंने नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम निकाल लिया दोनों के पास, ठीक है। तो आपके पास अब अगर एक चीज़ और, अब जो एम क्रॉस एन, अगर आप मैं एम इंटू एन कर दूँ, दोनों का प्रोडक्ट निकाल दूँ, देखो तीन ये है और दो ये, तीन दोनों छः, तो टोटल एलिमेंट कितना हो गया, छः एलिमेंट। तो कुल मिला के मैंने इस मैट्रिक्स ए में आपके पास छः एलिमेंट्स को दो पंक्तियों और तीन कॉलम में रिप्रेजेंट किया है। अब मैं इन्हीं एलिमेंट्स को चाहे तो एक नया मैट्रिक्स बना के ऐसे भी कर सकता। देखो मैंने कहा यही एलिमेंट को मैंने लिए और अरेंज इस प्रकार से किया, दो, तीन, पाँच और सात माइनस एक ज़ीरो। तो ये भी रिप्रेजेंटेशन है, ये भी क्या है, ये भी आपके पास क्या एक मैट्रिक्स ही है। मैट्रिक्स में इस केस में बस क्या हो गया, पंक्तियाँ कितनी होगी, आर वन, are to और आर थ्री. इस केस में एम बराबर कितना हो गया, तीन, यानी नंबर ऑफ रोज कितने हो गए, तीन। कॉलम की बात करें तो ये सी वन और ये सी टू, एन बराबर यानी दो, कुल मिला के कॉलम। ठीक, जैसे यहाँ पर अभी भी एलिमेंट्स, अगर मैं कहूँ नंबर टोटल, टोटल एलिमेंट्स कितने हैं, टोटल एलिमेंट्स आपके पास अभी भी कितने आ रहे हैं, सिक्स ही प्राप्त हो रहे हैं, क्योंकि थ्री इंटू टू कितना अच्छा है, और थ्री या चाहे आप टू इंटू थ्री करो चाहे थ्री इंटू टू करो, बाद में छः ही आना। तो छः एलिमेंट को रिप्रेजेंट ऐसे भी कर सकते हैं ऐसे भी कर सकते हैं, पर आपके पास जो इन्फॉर्मेशन दिए हुए उसके अनुसार हम क्या करेंगे, इनको अलग किस प्रकार का रिप्रेजेंटेशन यूज़ करना है वो आपके पास आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये तो आपके पास कि आपके पास रिप्रेजेंटेशन कैसे करते हैं, ठीक। अब अगर मान लो इस बी इस इसी ए के लिए अगर मैं कहूँ ए वन टू निकालिए, अब थोड़ा सा ध्यान देना आपको, अगर मैं कहता हूँ कि जो आव्यूह ए है, ये मैट्रिक्स ए जो है, इसके लिए ए वन टू निकालिए, क्या निकालना है, वन टू। वन टू का मतलब होगा ये हो गया एलिमेंट, एलिमेंट तो है ऑफ, देखो ये जो पहला अंक है वन टू, वन रिप्रेजेंट करता है नंबर ऑफ, यानी एलिमेंट निकालना कौन सा, फर्स्ट रो, जो फर्स्ट रो में हो, और सेकंड कॉलम का एलिमेंट निकालना है। क्या निकालना है, जो पहली पंक्ति और दूसरे कॉलम में हो। तो देखो इसको देखिए, आपको पहली पंक्ति तो यही है, पर कौन सा एलिमेंट है जो, जो ये पहली पंक्ति में तीन एलिमेंट आए हैं, दो तीन और पाँच, ठीक है। पहले एलिमेंट में कितने हैं, जो पहली जो पंक्ति है आर वन, क्योंकि इसने कहा पहली पंक्ति का होना है और दूसरे कॉलम को, तो पहले हम देखेंगे पंक्ति देखनी, पहली पंक्ति, पहली पंक्ति ये है, ठीक है। इसको देखो आप, इसमें तीन एलिमेंट है, दो तीन और पाँच। इन दो तीन और पाँच में से कौन सा एलिमेंट ऐसा है जो दूसरी कॉलम में आया, तो वो कौन है, वो आपके पास आएगा थ्री, तो ये कितना हो जाएगा थ्री। इसी प्रकार से मैं कहता ए सॉरी ए टू थ्री निकालिए, क्या निकालिए, टू थ्री। तो ये क्या होता, एलिमेंट होता है किसका, element of second row and third column. अब इसको भी देख लीजिए, आपके पास ए टू थ्री है, तो मतलब कहने का अर्थ है वो किस में आने वाला है, दूसरी पंक्ति में आने वाला है। अब जो पहला अंक होता है वो हमेशा पंक्ति की संख्या, और जो दूसरा अंक होता है क्या कहता है, कॉलम। ये आई है और ये जे, याद रखना हमेशा ए आई जे में ये आई रिप्रेजेंट करता है नंबर ऑफ रो को, यानी एम को, और ये निरूपित करता है, जे निरूपित करता है नंबर ऑफ कॉलम, यानी एन को डिनोट करने वाला है, ठीक है। तो इसमें कहा है टू थ्री, यानी दूसरी पंक्ति का, तो दूसरी पंक्ति में तीन एलिमेंट है, सात माइनस एक जीरो, और सात में उसे क्या होना चाहिए, तीसरे कॉलम में भी होना है, तो तीसरे कॉलम में कौन आ रहा है, तीसरे कॉलम में आ रहा है जीरो, यानी ये इक्वल टू कितना हो जाएगा, जीरो। तो इस प्रकार से अगर कहा जाए कि एलिमेंट्स निकालिए तो हम निकाल सकते हैं आपके पास, ठीक। तो ये तो आपके पास हो गया किसी आपके पास दिए हुए मैट्रिक्स में किस प्रकार से हम पता लगाते हैं कि उसमें कितने पंक्ति, कितने कॉलम, कितने एलिमेंट होने वाले हैं, आपको मालूम है, ठीक। इसी पे आधारित एक कॉन्सेप्ट आता है ऑर्डर। किसी मैट्रिक्स का ऑर्डर क्या होने वाला है, बिल्कुल सिंपल सा है। अगर मैंने कहा कि आपके पास कि किसी मैट्रिक्स में दो कॉलम और तीन पंक्तियां हैं, ध्यान सुनना, अगर किसी मैट्रिक्स में यानी आव्यूह में दो पंक्तियां और तीन कॉलम है तो उसका ऑर्डर हो जाएगा टू क्रॉस थ्री। कितना हो जाएगा? टू, यानी कुछ और नहीं, ऑर्डर होता है एम क्रॉस एन। इसकी डेफिनेशन क्या है वो मैं आपको बताता हूँ, देखिए किस प्रकार से। तो आपके पास अब बात करते हैं ऑर्डर और mat of matrix. Order simple से मैंने आपको बताया, देखिए मान लो if any matrix, matrix A, कोई मैट्रिक्स है A has M rows and N columns. मैंने कहा किसी मैट्रिक्स के क्या है एम रोज और एन कॉलम्स, इसका अर्थ एक चीज़ हो रहा है कि एम एन एलिमेंट्स, कि उसके बाद एलिमेंट्स कितने हैं एम एन, ठीक है, उसके अर्थ क्या है एम एन, ठीक है। तो then इस केस में ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स हो जाएगा इक्वल टू होगा एम क्रॉस एन। ये इस प्रकार से रिप्रेजेंटेशन है केवल एम क्रॉस एन। जैसे एग्जांपल के लिए मैंने कहा कि एक मैट्रिक्स मैंने लिख दिया two zero two sorry zero two minus one three five seven. तो अगर मैं कहूँ इसका ऑर्डर निकालना है, क्या निकालना है? ऑर्डर निकालना है। तो देखो यहाँ पर आपको देखना पड़ेगा नंबर ऑफ रोज़ कितने हैं। तो सीधे सिंपल है, देखो एक रो ये हो गई, सिंपल सबके पास है, देखो एक रो तो ये हो गई आर वन और एक रो हो गई are to, जो हॉरिजॉन्टली आपके पास बन रही है आपके पास, ठीक है। तो ये आपके पास हो गया नंबर ऑफ रोज़, यानी एम को डिनोट करते हैं, ये इक्वल टू हो गया टू, तो नंबर ऑफ रोज़ कितने के टू। इस प्रकार से नंबर ऑफ कॉलम्स की बात करें अगर, जिसे एन से डिनोट करते हैं, तो आपको मालूम है कॉलम कैसे होते हैं, ये जो वर्टिकली आते हैं, पहला कॉलम, दूसरा कॉलम और तीसरा कॉलम, सी वन, सी टू और सी थ्री, यानी एन का मान कितना आ गया थ्री, तो ये आपके पास हो गया थ्री। तो ये इस प्रकार से है। तो अगर क्या जाए ऑर्डर बताइए, तो order simply order of matrix को रिप्रेजेंट करते हैं एम क्रॉस एन के द्वारा, तो इस केस में जाएगा टू क्रॉस थ्री। तो ये इसका ऑर्डर कितना आ गया टू क्रॉस। हमेशा पहले आएगा नंबर ऑफ रो और फिर बाद में आएगा, हमेशा जब भी नंबर, जब कहीं पर भी आपके पास इंट्रोडक्शन कर रहे हैं कुछ भी चीज़ इसमें, चाहे आप एलिमेंट ले रहे हैं, जैसे आप लिख रहे हो एलिमेंट्स, एलिमेंट को लिख रहे हो आपके पास रिप्रेजेंट कर रहे हो ए आई जे के द्वारा, तो हमेशा यहाँ पर आपके पास आई हमेशा निरूपित करते हो, जो पहला आ गया वो क्या है रो को रिप्रेजेंट करेगा, और जो ये आपके पास है वो आपके पास कॉलम को निरूपित करता है। तो इस प्रकार से ऑर्डर में भी एम क्रॉस एन ही आने वाला है। अगर आप इसको मल्टीप्लाई कर देते तो आपके पास आता है टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स। तो टोटल एलिमेंट्स कितने होते हैं एलिमेंट्स के केस में, अगर टोटल एलिमेंट लिखते हैं तो एम को इंटू करना है कितने से, एन से, तो रहा है टू इंटू थ्री यानी सिक्स। तो टोटल एलिमेंट कितना रहा है सिक्स। तो इस प्रकार से आपके पास हमने क्या पढ़ा कि आव्यूह यानी मैट्रिक्स है क्या, एक अरेंजमेंट है नंबर्स का या फंक्शंस का, किसमें आपके पास रोज और कॉलम में। एक प्रकार का पास क्या है अरेंजमेंट है मैट्रिक्स, जिसमें हम क्या करते हैं इंफॉर्मेशन दी हुई इंफॉर्मेशन से हम क्या अरेंज कर रहे हैं, केवल नंबर को या कहीं कहीं फ़ंक्शन होगा। तो आपके पास हमेशा जब भी पूछा जाए कि मैट्रिक्स होता है क्या है, तो मैट्रिक्स क्या होता है, एक रेक्टेंगुलर अरेंजमेंट होता है। क्या होता है, रेक्टेंगुलर अरेंजमेंट होता है एलिमेंट्स का। अब एलिमेंट्स किस प्रकार के होंगे, नंबर होंगे या फंक्शंस होंगे, ठीक है, यही दो होंगे आपको, इसके अतिरिक्त ऐसे नहीं कुछ नाम नूम ऐसे नहीं, आपके पास या तो फंक्शन होंगे या नंबर, उनका रेक्टेंगुलर अरेंजमेंट है किसमें, एम रोज और एन कॉलम में। तो आपके पास हम उसको क्या करेंगे, एम पंक्तियों में और एन स्तंभों में हम उसको क्या करेंगे, उनको व्यवस्थित करते हैं। तो इस प्रकार की जो व्यवस्था बनती है या अरेंजमेंट बनता है उसे हम इसे आप कहते हो आयताकार विन्यास, हिंदी में क्या है आयताकार विन्यास का जो निर्माण होता है उसे हम कहते हैं आव्यूह। क्या कहते हैं आव्यूह, और उसे हमेशा कैपिटल लेटर्स के द्वारा निरूपित करते हैं। याद रखना हमेशा कैपिटल लेटर का यूज़ किया जाएगा इस प्रकार से ए आई जे द्वारा, और ये एम क्रॉस एन क्या निरूपित करेगा, उसके ऑर्डर को निरूपित करता है। ऑर्डर क्या होता है एम क्रॉस एन। और यहाँ पर ए आई जे क्या है, इसके सभी जो संभवित जो आपके पास अवयव है ना उन सबको निरूपित कर रहा है ए आई जे। जहाँ पर जो प्रथम एलिमेंट देखो यहाँ पर भी एम क्रॉस एन में एम क्या है, नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम। यहाँ पर भी आई का मान क्या है, हमेशा आई का मान सदैव एक से और एम तक, और ऐसे ही जे का मान भी एक से लेके एन तक। और याद रखना M N always belongs to capital N, I J का मान भी आपके पास, अब क्योंकि वो संख्या को निर्मित करेगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आपके पास ये था इंट्रोडक्शन किसका, आव्यूह का और उसके ऑर्डर आपके पास, ठीक। तो आगे आपके पास देखिए मैं एक एग्जांपल बता रहा हूँ आपके पास। तो देखिए आपके पास ये मैंने एक आव्यूह बनाया है, ठीक है। इसको हमेशा आव्यूह को हमेशा करते हैं कैपिटल लेटर के द्वारा यूज़ करते हैं, ठीक है। तो अब इसमें देखिए किस प्रकार से होता है ये, इसको आप चाहे तो ए आई जे द्वारा भी निरूपित कर सकते हैं, जो इसके अंदर आने वाले अवयव ना ये, तो ये इस प्रकार से ए आई जे। और मैं आपसे पूछूँ कि कुल कितनी पंक्तियाँ, तो एक पंक्ति, दो पंक्ति और तीन पंक्तियाँ। कितनी पंक्तियाँ हैं, तीन पंक्तियाँ, आर वन, are to और आर थ्री. इसी प्रकार से पूछा जाए कॉलम कितने हैं, तो एक कॉलम, दो कॉलम वर्टिकली जो होते हैं, और ये तीसरा कॉलम। तो तीन पंक्ति तीन कॉलम है, तो इसका ऑर्डर कितना हो जाएगा, थ्री क्रॉस थ्री, क्योंकि आपको मालूम है नंबर ऑफ रोज वो इक्वल टू हो गया एम द्वारा निरूपित कर दो कितना आ रहे हैं? थ्री। और इसी प्रकार से नंबर ऑफ कॉलम्स वो रिप्रेजेंट करते हैं एन द्वारा, ये भी कितना आ रहे हैं? थ्री। तो इस प्रकार से इसका ऑर्डर हो जाएगा एम क्रॉस एन, यानी थ्री क्रॉस थ्री। तो ये थ्री क्रॉस थ्री हो जाएगा, ठीक है। अब ज़रा देखते हैं, तो इसका एक अवयव मैंने कहा, मैंने कहा आप अवयव निकालिए थ्री वन, क्या निकालना है? थ्री वन। अब ध्यान देना है, थ्री वन मतलब ये आपके पास एलिमेंट है ऑफ थर्ड रो। पहला अंक क्या निरूपित करेगा? रो, यानी एम को निरूपित करता है, और दूसरा अंक क्या निरूपित करता है? एन, जिसे हम आई जे के द्वारा निरूपित कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। तो आई क्या है यहाँ पर? आई का मान तीन है, यानी तीसरी पंक्ति, और जे का मान कितना है? यानी आपके पास फर्स्ट कॉलम। तो ऐसा एलिमेंट जो थर्ड रो का हो और फर्स्ट कॉलम का। अब अगर मैं बात करूं तो इसमें ध्यान से देखें तो इसकी जो थर्ड रो है ये है, थर्ड रो ये थी ये वाली, इसमें कुल मिला के तीन एलिमेंट है, minus three upon two, six और वन। पर मुझे वो एलिमेंट चाहिए जो तीसरी रो में तो हो ही, साथ में फर्स्ट कॉलम में भी, तो फर्स्ट कॉलम में तो कौन सा एलिमेंट आ रहा है? वो आ रहा है आपके पास माइनस थ्री अपॉन टू। तो इस प्रकार से मैंने आपको ऐसे निकाले। ऐसे मैं कहता ए टू थ्री निकालिए तो आप समझ जाओगे कि ए टू थ्री मतलब दूसरी पंक्ति, तो दूसरी पंक्ति ये है, दूसरी पंक्ति में कुल कितने एलिमेंट? तीन, और उसका तीसरे कॉलम में आने वाला, तीसरे कॉलम में आने वाला अवयव कौन है? ये, यानी कितना आ जाएगा? फाइव। तो ये इस प्रकार से मेरे पास कहा जाए कि अगर किसी पंक्ति के लिए आपके पास किसी कोई एलिमेंट निकालना है आपके पास ए थ्री वन थ्री टू इस प्रकार से, तो आपके पास अगर मैं कहूँ इसी प्रकार से ए थ्री फोर निकालिए, तो ये थ्री फोर जो है वो पॉसिबल नहीं है, वो इसको वो बिलोंग नहीं करने वाला है। क्यों? तीसरी पंक्ति तो है पर चौथी कॉलम नहीं है, इसका ध्यान देना है। तीसरी पंक्ति तो है पर चौथा कॉलम नहीं है, तो इसलिए ये अवयव क्या होगा, इसमें उपस्थित नहीं होने वाला। क्यों? क्योंकि मुझे मालूम है कॉलम की संख्या तो तीन ही थी, तो चौथा कॉलम तो हमारे पास पॉसिबल ही नहीं है, इसलिए आपके पास क्या है, ये पॉसिबल, ये इसको बिलोंग करेगा, ऐसा पॉसिबल नहीं होने वाला है, ठीक है। तो ये इस प्रकार से आपके पास है आव्यूह का इंट्रोडक्शन। अब एक एग्जांपल थोड़ा सा आपके पास अलग मैंने बनाया, देखो हर बार ए नहीं होगा, कहीं भी बी भी आने वाला है, ठीक है। तो एक मैंने आव्यूह अपनी तरफ से बना दिया, मैंने इस बार अंक नहीं दिया, मैंने एलिमेंट्स का जो पोजीशन है ना उसको ज़रा ध्यान देना। अगर मैं बात करता हूँ इसमें बी है तो इसको हम ऐसे लिखते हैं, जैसे ए आई जे था वैसे बी आई जे।